नमस्कार, India news InKhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रवीण कुमार। पेट्रोल, डीजल और प्याज की आसमान छूती कीमतों ने आम लोगों का जीना मुहाल कर रखा है। पिछले चार दिनों से लगातार वृद्धि हो रही है पेट्रोल में और डीजल में। ये दिल्ली की सिर्फ बात करें तो एक रुपये से ज़्यादा की वृद्धि इन चार दिनों में हो चुकी है और तिहत्तर के पार जा चुका है ये पेट्रोल का आंकड़ा। छियासठ रुपये डीजल का प्रति लीटर हो चुका है। चेन्नई की बात करें तो चेन्नई में पचहत्तर रुपये तिरानवे पैसे प्रति लीटर पेट्रोल आज की तारीख में बिक रहा है। तो सवाल ये उठता है कि ये वृद्धि कब कहाँ तक जाएगी? मुझे तो लगता है कि ये अगर इसी गति से बढ़ती रही तो सौ रुपये का आंकड़ा भी इस साल के अंत तक पार कर जाएगा। और जहाँ तक प्याज की बात है तो वो प्याज की कीमत भी आज की तारीख में लगभग पचपन रुपये से साठ रुपये प्रति किलो बाज़ार में बिक रहा है। तो पहले हम पेट्रोल की बात करें, डीजल की बात करें, थोड़े से आंकड़ों की बात मैं बताता हूँ आपको। दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई में आज की तारीख में पेट्रोल के दाम क्रमशः तिहत्तर रुपये छः पैसे दिल्ली में, पचहत्तर रुपये सतहत्तर पैसे कोलकाता में और पचहत्तर रुपये सतहत्तर पैसे चेन्नई में और अठहत्तर रुपये तिहत्तर पैसे मुंबई में। डीजल के दाम क्रमशः छियासठ रुपये उनतीस पैसे, अड़सठ रुपये सत्तर पैसे, उनहत्तर रुपये चौवन पैसे और सत्तर रुपये सात पैसे प्रति लीटर हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में कच्चे तेल के दाम में आई तेज़ी की वजह जो है वो अभी जो सऊदी अरब के अरामको कंपनी में जो ड्रोन अटैक हुआ था तो उसको एक आधार माना जा रहा है कि उससे कच्चे तेल की कीमत बढ़ जा बढ़ गई है। और फिर अमेरिका और ईरान के बीच जो भी तनाव चल रहा है तो उसमें ये वजह बताई जा रही है। और लेकिन दिक्कत यह है कि पेट्रोल और डीजल दोनों की कीमतें जो हैं बढ़ने की वजह से आम आदमी की ज़िंदगी जो है मुश्किल में पड़ती जा रही है। आप वाहन चलाते हैं, कार चलाते हैं, बाइक चलाते हैं तो आपको पेट्रोल भरवाना है और जब आप देखेंगे कि भाई पेट्रोल की कीमत बढ़ती जा रही है तो फिर बड़े सोचना पड़ता है कि जेब आपकी खाली हो रही है। मंदी के दौर में लोगों के पास पैसे कम हैं और डीजल के भाव का जो है वो दूसरे तरीके से प्रभावित करता है आपको। डीजल ट्रक में यूज़ होता है, माल ढुलाई में यूज़ होता है और उसकी वजह से चीज़ें महंगी हो जाती हैं। जहाँ तक प्याज की बात है तो प्याज के पीछे की जो वजह बताई जा रही है, प्याज की कीमतों के पीछे की जो वजह बताई जा रही है वो ये है कि आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र में बारिश की वजह से जो है आवक कम हो गई है और वो मार्केट में मांग ज़्यादा है, डिमांड कम हो गई है, तो जाहिर सी बात है कि वो कीमतें बढ़ेगी। दूसरी वजह ये बताई जा रही है कि मध्य प्रदेश और महा ये राजस्थान में जो प्याज जो घर में लोग रखे हुए हैं वही सप्लाई हो रही है, कोई नई आवक नहीं हो पा रही है। तो अब आने वाले समय में ये कितने दिन तक ये चलेगी प्याज की कीमतें, वो कहना मुश्किल है। और ऊपर से ये डीजल की कीमतें जो बढ़ रही हैं वो भी आपको इसमें भाव में इजाफा करता है। तो कहने का मतलब ये है कि पेट्रोल, डीजल और प्याज तीनों हमें रुला रही हैं, लेकिन सरकारों का इस तरफ ध्यान नहीं है। वो मोदी हाउडी में व्यस्त हैं, वो कश्मीर में व्यस्त हैं, वो तीन प्रदेश के चुनाव में व्यस्त हैं। धन्यवाद।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।